Hello friends, welcome back. Welcome to videokhazana. इस वीडियो खजाना चैनल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। सो फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने हमारा वीडियो खजाना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले फ्रेंड्स इस वीडियो, वीडियो खजाने चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले टाइम पर आपको educational video, motivational video, technical video, journey video and, uh, kitchen recipe videos and type of category of n number of videos of selected videos आपको टाइम पर डिलीवर होते रहेंगे। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिएगा, क्योंकि जब भी अगर आप बेल आइकन पर क्लिक करते हैं तो आपको हमारे न्यूली अपडेटेड वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। Subject maths class 10 chapter 5 arithmetic progression. Friends, हम आपको थोड़ा इंट्रोडक्टिव पार्ट के बारे में बताते हैं। अरिथमेटिक प्रोग्रेशंस का इंट्रोडक्टिव पार्ट जो है, we observe of the important points of arithmetic progressions. Arithmetic progressions, list of the numbers is set to a form of an AP. कोई भी नंबर की जो लिस्ट है उसको हम कब कह सकते हैं कि it is in form of AP, arithmetic progression. उसकी कुछ कंडीशंस होती हैं, वो हम आपको बताने जा रहे हैं। List of the numbers given below 1 2 3 4 5 and last term that is 7. It means इसमें प्लस वन प्लस वन अगर हम करते जाएँगे तो डेफिनेटली एक सीरीज बन जाती है, और 3 को अगर हम 4 से या 4 को 3 से हम लेस करते हैं तो डेफिनेटली 1 का इसमें कॉमन डिफरेंस जो कि जनरेट हो रहा है दिख रहा है आपको सामने। तो it means it is an AP, ये एक अरिथमेटिक प्रोग्रेशन की सीरीज है। Each of the number in a list is called a term. 1 2 3 4 और 5, ये जो इंडिविजुअल जो नंबर्स हैं इनको हम टर्म बोलते हैं। और फर्स्ट टर्म हमारा होता है that is 1, और last term that is 7। Successive term उसके नेक्स्ट वाली, जैसे 5 से नेक्स्ट वैल्यू है 6, तो ये सक्सेसिव टर्म है, और 6 से जस्ट पहले वाली जो टर्म है उसको बोलते हैं प्रिसाइडिंग टर्म। ऐसे 5 से पहले वाली जो टर्म है that is 4, उसको भी हम प्रिसाइडिंग टर्म बोलेंगे। और 3 से आगे वाली जो टर्म होगी वो होगी सक्सेसिव टर्म, और 4 से बैक में जो टर्म होगी that is preceding term. So the friends, common difference d is equal to 1, that is 2 minus 1 is the fixed number. Friends, यहाँ पर कोई सी भी दो टर्म कंसेक्यूटिव, कंसेक्यूटिव मतलब लगातार, फोर या फिर फाइव या फिर सिक्स या फिर फाइव या फिर फोर या फिर थ्री, कोई भी दो नंबर सेंटर से या लास्ट बट वन से कहीं से भी दो नंबर उठाएँ और उनको आप आपस में बड़ी डिजिट से स्मॉल डिजिट को आप माइनस करें। माइनस करने पर जो वैल्यू आती है उसको हम बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। अगर ये फिक्स्ड है कॉमन डिफरेंस तो तो हमारी ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की सीरीज है। चलिए इसको हम और एलाबोरेट करते हैं, आगे नीचे पढ़ते हैं कि किस प्रकार से हम पहचानते हैं कि भाई वो सीरीज हमारी जो है वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है या नहीं। In AP denote first term that is A1, second term A2, third term A3, fourth term A4 and fifth term A5, और जो आखिरी आखिरी की जो टर्म होती है उसको हम बोलते हैं nth, nth term that is AN. So friends 1 2 3 4 5 and last में 7 जो हमारे पास जो सीरीज का जो आखिरी जो नंबर था उसको हम सेवंथ बोल देंगे क्योंकि वो आखिरी सीरीज का आखिरी नंबर है जो कि गिवन है। कई सीरीज में आखिरी नंबर गिवन नहीं होता है। चलिए हम और आगे बढ़ते हैं इसको समझने के लिए डीप अंडरस्टैंडिंग से। So then AP becomes A1, A2 and A3, A4 and A5, आखिरी term that is AN. So the arithmetic progression is a list. उसको हम डिफाइन कैसे करेंगे? बहुत सिंपल मेथड है दोस्तों। It is a list of numbers in which each term is obtained by adding a fixed number d to the preceding term except the first term. First term कोई सी भी हो सकती है एक्स वाई जेड, लेकिन उसके बाद वाली जो टर्म आएगी उसके अंदर एक फिक्स नंबर को जोड़ दिया जाएगा और उससे एक नई टर्म ऑब्टेन होगी। इस प्रकार से वो fix number next to next term में ऐड होता चला जाता है और हमारी सीरीज बनती चली जाती है। तो उसका मतलब वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की फॉर्म में वो सीरीज लाई कर रही है। सो फिक्स टर्म बहुत क्लियरली क्लियर सी बात है, a common difference of an AP, it can be positive, negative और zero. The general form of an AP given below A, A plus D, A plus 2D, A plus 3D, A plus 4D up to nth में जो आखिरी जो टर्म है AN is equal to A plus n minus 1D. So friends, the first term हमारा A1 A होता है जो कि फर्स्ट टर्म है, A2 second term A plus D से हम उसको इंडिकेट करते हैं। A हमारा वही फर्स्ट टर्म का फर्स्ट A आ जाएगा, फर्स्ट टर्म का आ जाएगी और प्लस D कॉमन डिफरेंस, फिर A plus two D, similarly A plus three D at the A5 जो फिफ्थ जो टर्म होगी A plus four D, और अल्टीमेटली लास्ट में A N जो होगा A plus N minus one D. Friends common difference जो होगा that is A two means जो बड़ी वाली जो टर्म है उसको हम लेस करेंगे स्मॉल टर्म से, रेस्पेक्टिवली नेक्स्ट में देखेंगे हम 3 को 2 से, वापस ए फोर ए थ्री से। अगर हम ये चेक करेंगे कि हमारा जो डी है क्या वो फिक्स आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर वो D remain the same between the subtraction of two term.
तो हमें पता लग जाएगा कि वो हमारी जो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है वो बिल्कुल करेक्ट है और वो हमारी फाइनाइट है। फाइनाइट हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन को कैसे बताते हैं? Finite number of term and it has a last term. किसी भी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की जो सीरीज है उसका अगर लास्ट टर्म अगर डिफाइंड है, it means it is an finite AP. So friends, confuse बिल्कुल नहीं होना है। एपी वो है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है क्योंकि कॉमन डिफरेंस उसमें मौजूद है और उसी के बेसिस पर कॉमन डिफरेंस डी अगर एग्जिस्ट कर रहा है तो वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है। कंफर्म ये करना है कि वो फाइनाइट है या इनफाइनाइट है। फाइनाइट की सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है it has a last term given. तो यहाँ पर 8 लास्ट टर्म गिवन थी, फाइनाइट सीरीज हो गई है हमारी, फाइनाइट एपी। अब हम बात करते हैं इनफाइनाइट की। Infinite AP of a term and it does not have a last term. Friends, यहाँ पर जो ध्यान देने वाली बात यह है कि इनफाइनाइट एपी मींस सीरीज हमारी एपी जरूर है लेकिन वो इनफाइनाइट है। वो इसलिए इनफाइनाइट है क्योंकि लास्ट टर्म देखो फ्रेंड्स यहाँ पर गिवन नहीं है, it is blank. So friends, this is the main difference. ये मेन डिफरेंस है कि लास्ट टर्म गिवन नहीं है इसलिए ये इनफाइनाइट है, लेकिन है तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की सीरीज, वो तो कंफर्म है क्योंकि डिफरेंस जो है वो फिक्स्ड है, वो हो रहा है 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 के बाद पता नहीं एंड कहां पर होगी। It means it is an infinite, there is no end term. So note, common difference between any two consecutive term is the same, so it is an AP. बहुत सिंपल सी बात है, कंसेक्यूटिव टर्म के डिफरेंस को, अंतर को हम अगर वो कॉमन होता है डेफिनेटली फ्रेंड्स तो वो हमारी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन सीरीज है। Like an example 1 2 3 4 5 6 7 8, 2 4 6 8 10, that is odd series. 1 3 5 7 9 11, that is even, that is even, that is odd series. And ऊपर वाली जो सेकंड नंबर की है वो हमारी ऑड इवन सीरीज है और थर्ड नंबर की हमारी जो है वो ऑड सीरीज है, लेकिन डिफरेंस जो है दोनों के बीच में वो कॉमन है। 1 plus 2, 3 plus 2, 5 plus 2 that is 7, 7 plus 2 that is 9, 11 plus 2 that is 11. तो plus 2 is the common difference between the two term. So common difference between any two consecutive term is not same, it is not an AP. अगर हमारा डिफरेंस सेम नहीं होगा तो वो हमारी एपी नहीं होगी। फ्रेंड्स बहुत क्लियर सी बात है, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, अगर difference between the term is not same means it is not an AP. चलिए हम आगे बढ़ते हैं। General form of an AP given below. A plus A plus D, A plus 2D, A plus 3D, A plus 4D at the end of the term, that is AN is equal to A plus N minus 1D. It means if an AP with the first term A and common difference D, the nth term or a general form, general term is given by AN equal to A plus N minus 1D. So friends, बहुत क्लियरली में हमने इसको बता दिया है आपको। चलिए अब हम ये चेक करते हैं, अगर कोई एपी दे रखी है तो उसका सम कितना होगा। फर्स्ट Sum of the first n term of an AP given below. उसका जो फॉर्मूला है S is equal to n upon 2 bracket start 2a plus n minus 1d. थोड़ा सा इस फॉर्मूले को और हम इलाबोरेट करते हैं और खोलते हैं एक बार। तो sum is equal to n upon 2 a plus a plus a n minus 1 d. Friends, a plus n minus 1 d हमें पता है a n हमारा होता है, तो हम उस वैल्यू को यहाँ पुट करते हैं। S is equal to n upon 2 a plus a n. Friends, n term of an AP then a n equal to L. अगर हम ये मान लेते हैं कि जो nth जो टर्म है वो हमारी आखिरी टर्म है और वो आखिरी टर्म गिवन है that is L. L is the last term of a finite AP. तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा? S is equal to n upon 2 bracket A plus L. So friends, this is the alternate formula. Sum of the first n positive integer is given by Sn is equal to n bracket n plus 1 upon 2. So friends, इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। जो भी क्वेश्चंस इसके बाद हम जो आपको डिफाइन होगा उसके एंड में आप जरूर देखें, उसमें आपको एंड स्क्रीन ऑप्शन दिखेगा। एंड स्क्रीन पे आप जो क्लिक करते हैं तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन प्ले होगा। इसी प्रकार से आप इस वीडियोस को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। So these are all the introductory part of this arithmetic progressions. Subject Maths Class 10 Chapter 5 Exercise 5.1 Question 2.1 Solution video by videokhazana. So friends, question number 2, write the first four terms of an of the AP when the first term A and the common difference D are the given as follows. Question के अकॉर्डिंग हमें फर्स्ट फोर टर्म हमें निकालनी है जिसमें हमें क्वेश्चन के अंदर A और D की वैल्यूज गिवन है। सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं question 2.1। A equal to 10, D equal to 10. So the term T1 equal to A and the term T2 is equal to A plus D. ये हमारा फॉर्मूला होता है। टर्म 3 का फॉर्मूला होता है A plus 2D. Term 4 का फॉर्मूला होता है A plus 3D. So the above steps represent an AP for a different value of A and D. Now substitute the value of A is equal to 10 and D is equal to 10 in the above given terms T1, T2, 3, 3 and T4. So friends, T1 is equal to 10 means A, T2 is equal to 10 plus 10, then T3 is equal to 10 plus 2 into 10, T4 is equal to 10 plus 3 into 10. So friends, इसको हम आगे सॉल्व करते हैं। सॉल्व करते वक्त जो स्टेप्स है वो स्क्रीन के ऊपर ये रही।
Term T1 equal to 10, term T2 equal to 20, term 3 T3 equal to 30, term T4 equal to 40. So the first four term of an AP are as follows: 10, 20, 30 and 40. So the now conclusion is the first four term of an AP are 10, 20, 30 and 40. Friends, बहुत बेहतरीन तरीके से हमने इसका Solution निकाला है और आपको बहुत अच्छे तरीके से इसको समझ में आ गया होगा। सो फ्रेंड्स, ओके फ्रेंड्स, अगर आपको इस videokhazana के माध्यम से इस क्वेश्चन का Solution अगर आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया हो तो फ्रेंड्स हमारे इस videokhazana चैनल को लाइक करें। Definitely don't forget to subscribe and don't forget to share. So friends, don't go away, stay tuned with us. We will get back to you next video. So till then, keep watching, keep learning and keep smiling. Thanks for watching. Goodbye.